Hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पे। और आज हम आपको दिखाने वाले हैं अपना बहुत खूबसूरत सा छोटा सा प्यारा सा गांव। और वहां पर जो हमारे देवता हैं जिनको हम पूजते हैं, हम वहां पर जाके आज जोत जलाने वाले हैं। तो आप सभी को मैं अपने साथ लेके जाऊंगी। मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि कैसा दिखता है मेरा गांव। और मेरे साथ जा रहा है रमन और माँ। तो फटाफट से गांव पहुंचते हैं, ज़्यादा दूर नहीं है हमारे घर से। बहादुरगढ़ से कितना टाइम लगता है? आधा पौना घंटा, आधा पौना घंटे का रास्ता है। थोड़ा सा छोटा सा जाम, हमें जाम का पैच मिला है, ये क्लियर होते ही हम फटाफट से गांव की तरफ बढ़ते हैं और आपको भी दिखाती हूँ मैं कि किस तरह से हमारे देवता के यहाँ पर जोत जलाई जाती है, कैसे पूजा की जाती है।
तो अच्छा गाइज, ये बताओ, जब भी आप बचपन याद करते हैं तो वो कौन सी याद है जो आपके दिमाग में सबसे पहले आती है? मतलब कोई भी एक पिक्चर जो आप सबसे पहले इमेजिन करते हो। मेरे दिमाग में ऑटोमेटिकली आते हैं खेत, क्योंकि मैं बचपन में काफ़ी जाया करती थी। काफ़ी अच्छी मेमोरीज भी हैं मेरी गाँव की। पर बड़े होके स्कूल, कॉलेज और फिर जॉब, तो ऐसे करते करते गांव से बाहर निकलना हो ही गया और हम सब शहरों में शिफ्ट हो गए हैं। लेकिन फिर भी अभी भी जब गांव जाते हैं तो वो जो फीलिंग आती है ना, जो हम नॉस्टैल्जिक फील करते हैं, वो बड़ा अच्छा लगता है। वो गांव की खुशबू, वो ठंडी ठंडी हवाएं और ऐसे ताज़ी ताज़ी हवाएं आती हैं। मतलब अगर आप दिल्ली, बहादुरगढ़, हरियाणा से अगर मेन सिटीज से निकल के गांव की तरफ जाओगे तो आपको पता चलेगा, आपको महसूस होगा कि वहाँ की जो एयर है वो कितनी ज़्यादा क्लीन एंड प्योर है। तो यही सब चीज़ें हैं जो कुछ मैं गाँव की याद करती हूँ। पर कोई बात नहीं, जब आगे बढ़ना है तो कुछ चीज़ें पीछे तो छोड़नी होंगी। तो आओ चलिए चलते हैं, मैं लगाती हूँ बाबा की धोख और दिखाती हूँ आपको अपना गाँव। तो गाइज, करीब 40 मिनट का सफ़र तय करके अब हम पहुंच गए हैं अपने गांव में। बहादुरगढ़ से हमें करीब 40 मिनट लगे, बहुत पास है। और ये जो अब आप अपने सामने मंदिर देख रहे हैं, ये है हमारे गांव का शिव का मंदिर। पर ये हमारे देवता का मंदिर नहीं है, वो थोड़ा सा और जाके आगे जाके है। और ये जो आप साइड में देख रहे हैं इसको जोहड़ बोलते हैं और यहाँ पे ये तीर्थ के नाम से जाना जाता है। इस जोहड़ की भी यहाँ पर बहुत मान्यता है, काफ़ी सारे लोग यहाँ पर स्नान करते हैं पूजा से पहले। और अभी अभी इस टाइम पर इस जोहड़ की सफाई चल रही है, मतलब कि सारा पानी निकाल के नीचे टाइल्स बिछाई जा रही हैं और फिर उसके बाद इसको दोबारा से रिफिल किया जाएगा। तो मैंने पहले बचपन में नहीं सोचा था बिल्कुल भी कि ऐसा भी हो सकता है कि जोहड़ का सारा पानी हम निकाल के उसके नीचे टाइल भी लग सकती हैं। तो बचपन में तो ये सब नामुमकिन था, पर अब धीरे धीरे सब कुछ हो रहा है और धीरे धीरे गाँव में भी तरक्कियाँ हो रही हैं।
तो फाइनली हम पहुंच गए हैं बाबा दईपाल के मंदिर में। सबसे पहले तो बाबा को करेंगे प्रणाम, जय बाबा दईपाल की, और आगे बढ़ते हैं। आपको बताती हूँ मैं इस मंदिर के बारे में थोड़ा सा। सबसे अच्छी बात कि ये मंदिर बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरा है। मतलब मंदिर तो मैंने और भी देखे हैं, पर हाँ थोड़ी सी वहाँ पे जो लोग जोत लगा के जाते हैं, प्रसाद रख के जाते हैं, थोड़ी सी क्लीनलीनेस की प्रॉब्लम होती है मेंटेन करना, पर बाबा दईपाल के मंदिर में ये दिक्कत बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही नीट एंड क्लीन है, हरा भरा है और इसकी इतनी ज़्यादा मान्यता है कि जो भी लोग गांव से सक्सेस होके जाते हैं, तो आप जितना भी डेवलपमेंट इस मंदिर में देख रहे हैं, जो टाइल्स देख रहे हैं, जो मेंटेनेंस देख रहे हैं, वो वही सब लोग कराते हैं जो गांव से जाते हैं और बाहर कुछ जाके तरक्की करते हैं। तो वो अपने अपने अनुसार, अपने सामर्थ्य के अनुसार मंदिर में कुछ ना कुछ काम ज़रूर कराते हैं।
ठीक है।
हाथ लगा देना मेरे हाथ पे।
अच्छा हाथ पे।
ठीक है, धोख मारो। चीना नीचे हाथ जोड़ ले, धोख मार ले नीचे। हाँ हाँ, यहाँ मैं बड़ी ना हूँ, बड़ा दादा ही है।
नीचे मतलब यहाँ पे?
नीचे जोड़ ले हाथ, ऊपर ही रख ले।
छोटू बार बार ये बोल रहा, दादा के दौरे जा रहे हो, दादा के दौरे जा रहे हो।
हाँ दादा बहुत वो है। रख दे।
ठीक है, लाओ।
ले अब तू बनाता रहे। एक मिनट रुक जा, इधर मुड़ा करते हैं जी, और ऐसे कर ले दादा पैर दबाना।
अच्छा ये पैर है, ठीक है।
चलो ये घंटी तेरे पापा ने भी चढ़ा रखी है। मंगलवार में आते हैं। यहाँ घूम के बना लो थोड़ा सा, चीना घूम के बना ले।
तो गाइज ये, हाँ तो गाइज ये है हमारा मंदिर जिसकी हमारे गांव में सबसे ज्यादा मान्यता है और ये जाना जाता है दादा दईपाल के नाम से।
दादा
और
मेरे ससुराल ATAIL के का देवता है ये।
हाँ, जो मैं जहाँ पे मेरी ससुराल है ATAIL, वहाँ पर वहाँ के जो मेन देवता हैं, जिनकी सबसे मेन पूजा होती है, वो यही देवता हैं। तो हम यहाँ पे जब भी आते हैं, हम सबसे पहले बाबा दईपाल पे आके जोत लगाते हैं और आशीर्वाद लेते हैं। जोत लगाने के बाद हमें एक पूरा राउंड चारों कॉर्नर्स पे मंदिर के पानी चढ़ाना होता है, एक राउंड लेना होता है, मतलब परिक्रमा, और पानी चढ़ाना होता है। और ऐसा है कुछ हमारा ये पूरा मंदिर जो बहुत प्यारा बना हुआ है, एकदम गांव के बीच में, मतलब खुली जगह के बीच में, ऊपर भी, और चारों तरफ पूरी हरियाली है। ये ऊपर छत पे जाने की जगह, पूरा नीट एंड क्लीन, साफ सुथरा, वेल मेंटेन्ड।
ये लोगों ने धर्मशालाएं बनवाई हुई है, जिनके काम मन्नतें पूरी होती है ना, तो धर्मशालाएं बनवा देंगे।
अच्छा, और गाइस यहाँ पे जो भी कोई मन्नत मांगता है और उनकी मन्नत पूरी होती है तो लोग इधर धर्मशाला अपना कंट्रीब्यूशन देने के लिए उन्होंने धर्मशाला बनाई है। और इसके जस्ट पीछे है हमारा जोहड़,
जोड़ तीर्थ, जिसका नाम तीर्थ है।
तीर्थ के नाम से जाना जाता है ये जोहड़। और यहाँ पे भी रिलीजियस वैल्यूज हैं, सब आते हैं, हाथ जोड़ते हैं। और ये जो प्यारा सा डॉग ये मेरे पीछे पड़ा हुआ है, इसको प्रसाद चाहिए। प्रसाद चाहिए तुझे? दे रहे हैं, रुक जा, मीठा नहीं खाना चाहिए, देते हैं, रुक। तो ये है हमारा धार्मिक स्थल जिसकी बहुत मान्यता है गांव ATAIL में। तो गाइस हम निकल चुके हैं, दर्शन हमारे बहुत अच्छे हुए जैसे कि आपने देखा।
है तो फिर भी बेटी वो है ना, देख कति देख देख देख
और अब हम जा रहे हैं गांव में अंदर। अंदर जाके मिलेंगे हम मौसी से, दो मौसी हैं उनसे मिलेंगे। और फिर हम,
अपने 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 घर में जाएंगे, जो हमारा घर है मेन गांव में।
हाँ, जो हमारा गांव में मेन घर है वहाँ पे जाएंगे। वहाँ पे हमें मौसी मिलेंगी और ताई जी, और एक मौसी और गांव में रहती हैं, चाची सास हैं।
मेरी चाची सास
हाँ,
जो गांव में रहते हैं उन लोगों से।
घर पे चाची सास रहती हैं। और हमारी एक मौसी भी इसी गांव में रहती हैं, उनके घर भी जाएंगे, आपको दिखाती हूँ।
आइए चलते हैं अब गांव की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि जो बाबा दईपाल का मंदिर है वो बिल्कुल गांव में एंट्री करने से जस्ट पहले है। और यहाँ पे हम आ चुके हैं गांव के अंदर, और गांव का माहौल देखकर, भैंस देखकर, और सामने जो रखा है ना छोटा सा, वो था हारा, उस पे दूध गर्म करते हैं, पूरे पूरे दिन दूध पकता है और बड़ा टेस्टी लगता है। And finally this is our home. इस पे लिखा भी है मलिक हाउस। यहाँ पर रहती हैं हमारी ताई जी, ताई जी हैं और वो मम्मी की बहन भी हैं, तो वो मौसी भी हुई। तो हम यहाँ पे भी रहेंगे, थोड़ी देर बातें करेंगे, बैठेंगे, और फिर उसके बाद एक और हमारे यहाँ पे मौसी रहती हैं, यानी कि मम्मी की बहन, तो हम उनके घर भी जाएंगे। जब भी गांव आना होता है गाइस, बहुत टाइम बाद होता है, तो हम कोशिश करते हैं कि आएं, सबके साथ बैठें, बातचीत करें और सबसे मिलके जाएं।
ये रावी तो बंद होता अच्छा हो रहा है। बिल्कुल न्योए काट है वहाँ बाहर बाहर भी आवे।
और वो तो फिर जागा तू दुकान।
जागा।
हाँ।
तो नीचे मौसी, चाची और मम्मी बैठ के बातें कर रही हैं, तो मैंने सोचा कि क्यों ना आपको एक बारी छत पे जाके और पूरे गांव का नज़ारा दिखा दूं। तो सामने जो आप देख रहे हैं वो है मेन शिव मंदिर गांव का, और उसके जस्ट हमारी साइड, मतलब थोड़ा सा कैमरे के इस तरफ हमारा बाबा दईपाल का मंदिर है। और ये जो छत है इससे पूरा का पूरा गांव कवर हो रहा है, पूरा गांव दिख रहा है। इतना ही बड़ा है हमारा गांव, बहुत ज़्यादा एरिया में नहीं फैला हुआ, कुछ ही घर हैं, सब आपस में एक दूसरे को जानते हैं, मिलजुल के रहते हैं। और यहाँ पे जस्ट अभी हमने चाय पी है, ऊपर ले आए थे, हमने सोचा कि धूप भी है और ठंड का माहौल भी है तो मज़ा आएगा अगर ऊपर छत पे जाके हम चाय पियेंगे तो। और ऐसा कुछ माहौल लगता है छत से गांव ATAIL का, जो कि बहुत ही प्यारा लग रहा है। क्यूट क्यूट घर दिख रहे हैं अलग-अलग कलर्स के, और माहौल बिल्कुल ऐसा लग रहा है जैसा हम बचपन में फील किया करते थे। तो हम मिल लिए हैं अपनी ताई जी से। अब हम जा रहे हैं दूसरी मौसी के घर पे। ये आगे जो जा रहा है आपको जो वीडियो में दिख रहा है ये है वरुण, यानी कि ताई जी का बेटा, और यही हमें रास्ते को लीड कर रहा है। वैसे रमन को तो रास्ता पता है, बस मुझे ही नहीं पता। थोड़ा सा दूर है, ज़्यादा दूर नहीं है, पास में ही है बुआ का, सॉरी मौसी का घर भी। जल्दी से फटाफट से पहुंच जाएंगे और फिर वहां जाके करेंगे खूब सारी बातें। इतने आप एंजॉय करो थोड़ा सा गांव का सफ़र। कितना अच्छा माहौल होता है ना गाइस गांव का। सब लोग आसपास जानने मिलने वाले साथ रहते हैं, सबसे बातचीत होती है, बचपन से सब लोगों को जानते हैं, सब एक दूसरे के साथ कंफर्टेबल होते हैं। यही मज़ा है गांव का। लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, गांव से दूर दूर जाते हैं, तो हमें पता चलता है कि जो लाइफ की रियलिटी है वो कैसी है। Everyone out there is not nice. पर हाँ, जहाँ पे भी हम रहते हैं, जहाँ से हम आए हैं, जो हमारी जन्मभूमि है, वहाँ से हमें हमेशा एक अलग ही लगाव रहता है। वो सिर्फ जगह की वजह से नहीं, वहाँ के लोगों की वजह से भी। ऐसा हो सकता है कि गांव में आप किसी से बहुत टाइम बाद मिले हों, आप उनको ना जानते हों, लेकिन जो गांव के लोग होते हैं वो आपको अच्छे से जानते हैं और बड़ा अच्छा लगता है देख के कि अच्छा आप हमें जानते हैं। वो कैसे? वो हमारे मम्मी पापा की वजह से, हमारे दादा दादी की वजह से, क्योंकि वो लोग उनको जानते हैं and they are so connected to us कि उन्हें सब पता होता है कि कौन किसका बेटा है, कौन किसकी बेटी है, कौन घर पे मिलने आया है। तो everyone is so friendly and so happy. सभी देख के इतने ज़्यादा खुश होते हैं, लगता है कि जो पूरा का पूरा घर है वही अपना गांव है। एक बार गांव से बाहर निकलो तो बहुत सारे लोग ऐसे मिलते हैं जो हमें जानते हैं, हमें रोकते हैं, हमसे बात करते हैं, तो काफ़ी अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा कनेक्टेड फील होता है। मन तो बहुत करता है मेरा कि मैं गांव में आके रहूं, पर अभी वो पॉसिबल नहीं हो सकता। पर हाँ, आगे फ्यूचर में जाके मैं ज़रूर इस चीज़ को प्लान कर सकती हूँ, जबकि मैं और रमन तो ऐसे बात भी करते हैं और सोचते भी हैं इस बारे में। चलो गाइज आ जाओ मौसी के घर पे। आपसे बात करते करते सफ़र फटाफट से हमारा पूरा हो गया। ये जो हमारी मौसी हैं इनका नाम है सुभाष मौसी और ये सबसे बड़ी मौसी हैं। तो सुभाष मौसी रमन की सबसे फेवरेट मौसी हैं, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि रमन उनके बारे में सबसे ज़्यादा बात करता है, तो मुझे ऐसा लगता है वो ज़्यादा पसंद करता है उन्हें। जो आप मौसी का अभी घर देखने वाले हो, मौसी ने बहुत ही प्यारा बनाया हुआ है। एक तो पहले के टाइम का बना हुआ है और अभी-अभी मौसी ने बड़ा ही कलरफुल सा पेंट कराया है अपने घर पे, जो मुझे तो बहुत क्यूट लगा। थोड़ा अगर यही घर same to same as it is हम उठा के पौंडीचेरी में रख देते तो यही हो जाता कि हाँ भाई फ्रेंच स्टाइल घर आ गया। पर मुझे बड़ा प्यारा लगा मौसी का घर।
बिल्कुल पीछे चौक है, अपना आराम से बैठो, दिन में सर्दियों में धूप सेको, चाय पियो, खूब सारी बातें करो और एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करो। यहाँ पे मेरी मौसी हैं जिनका मैं आशीर्वाद ले रही हूँ, यही हैं सुभाष मौसी, और सामने दूसरे वाली मौसी बैठी हैं और बराबर में मम्मी।
ना अच्छा तो बहुत लग रहा है, पर मैं चटक एकदम।
सुंदर लग रहा है।
लग तो बढ़िया है।
कई साल हो गए थे, 4 साल हो गए थे सफेदी करवाए। हाँ, रिंकू तो पहले कराई थी। हाँ।
ये था गाइस मेरे ससुराल, मेरे गांव का टूर। अगर आपको अच्छा लगा हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना, नहीं लगा हो तो भी बता देना, बस मुझे थोड़ा सा बुरा लगेगा। बाय बाय, जल्दी मिलते हैं।